हाई गाईस आज का हमारा टोपिक है दिफ्रेंशियल इक्वेशन इक्वेशन आप स्कूल के टाइम से बढ़ रहे है जैसे की x प्लस y is equal to 6 तो यह है इक्वेशन अगर ऐसे कीसी इक्वेशन में डेरिवेशन आ जाता है तो उसे हम बूलते है दिफ्रेंशियल इक्वेशन जैसे की d2y by dx2 plus dy by dx is equal to 5 तो इसे हम बूलेंगे दिफ्रेंशियल इक्वेशन इक्वेशन को अलग-अलग फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है जैसे की dy by dx को बहुंद d भी बोल सकते है y-d भी बोल सकते है d2y by dx2 तो इसे हम d2 भी लिख सकते है और y गए double dash b लिख सकते है अगर इसी equation को मुझे d के फर्म में लिखना है तो मैं कैसे लिखुने 10 square plus d is equals to 5 अगर इसी equation को मुझे y-d के फर्म में लिखना है तो मैं कैसी लिखुने y double dash plus y dash is equals इस तरह से किसी भी Cention को mag wires सकते समय गए तो आगे बढ़ते हैं डिप्रेंशिल इक्वेशन दो टाइप के होता है ऑर्डिनरे डिफ्रेंशियल इक्वेशन और पार्शिल डिफेंशिल इक्वेशन अगर डिट डिवेशन गोलेंगे और। differential equation जैसे कि यहाँ u का derivation bye मँभी एक इंपोर्टर्ट टॉपिक और एंड डिग्री order and degree order यानि highest derivative of differential equation कोई भी एक्वेशन में जो हाइस्ट derivative होगा उसे हम उसका order हो लेंगे और डिग्री मिन्स पावर ओफ हाइस्ट डेरिवेटिव ठीक है चलो एक एक एक्जाम्पल लेते हैं कि डिस्क्वेर वाई बाई डिएक स्क्वेर प्लस डिवाई बाई डिएक्स प्लस वाई इस इक्वेल्स टू एट और हमें भूला गया है कि इसका order और डिग्री फाइंड गीजे हटो यहां कि यहां पर हाईष्ट आपके डिbabया है कि अधुकर्ण कान सब्सक्रमाइब सोर्ब क्या होगा सेकिर्ट है तो यहां पर ओडर क्या होगा है दो दिव लिवन्स पावर और हिएसट डेरिविटिव तो यहां पी इसका पावर कितना है व्ल CT डिगरी क्या होगी ठेक है अभी एक दूसरा एक्जामपल लेता है डिक्यूब वाई बाई दी एक्स क्यूब प्लस दी वाई बाई दी एक्स होल क्यूब इस इक्वल स्टू ने और हमें बोला गया है कि इसका ओर्डर और डिगरी फाइंड कीजिए तो यहां पर ओर्डर क्या होगा यह थर्ड ओर्डर डेरिवेटिव वाग क्यूंकि दी क्यूब बाई-बाई-बाई-दी एक्स का पावर क्या दिया हुआ है तो हम यहां पर तीन लेकिन अकोर्डिंग टू डेफिनेशन पावर ओफ हाइस डेरिवेटिव इस डिगरी सो हमें पावर किसका देखना है इसका ठीक है तो यहां पर डिगरी क्या होगी वल तो यह चीज़ ध्यान में रखनी है और जीटियो में हमेशा एक मार्क में ओर्डर और डिगरी पूछा ही ज डिफ्रेंशियल एक्वेशन को हम कैसे करता है तो कोई भी डिफ्रेंशियल एक्वेशन में अर्भीटरी कंस्टेंट होंगे अर्भीटरी constant उसको हमें eliminate करना पड़ेगा तो differential equation बन जाएगा अगर यहाँ पे दो arbitrary constants है तो बनेगा second order derivative अगर यहाँ पे three arbitrary constants है तो बनेगा third order derivative वैसे ही अगर यहाँ पे n arbitrary constants आ गए तो बनेगा nth order derivative समझ में आगा है एक एक एक्जामपल लेते है y is equals to a cos omega d plus alpha ठीक है तो यहाँ पे दो arbitrary constants है a and alpha तो दो arbitrary constants हुए तो जो हमें answer मिलेगा वो second order derivative होगा ठीक है तो इसके लिए हम क्या करते है with respect to t पहला differentiation करते है तो a as it is cos omega t plus alpha उसका होता है minus sin omega t plus alpha omega t का fit से क्या होगा omega ठीक है plus cos omega t plus alpha as it is a का derivation क्या होगा 0 क्योंकि a constant term है तो यहाँ पे वो term लिखने के कोई जरूरत है नहीं ठीक है अभी इसको हम बोलते हैं equation 1 once again differentiation करते है d square y by dt square omega a as it is minus sin omega t plus alpha का क्या होगा minus cos omega t plus alpha omega t फिर से क्या होगा omega तो यहाँ पे हो जाएगा omega square ठीक है plus minus sin omega t plus alpha as it is और omega a constant term है तो उसका differentiation क्या होगा 0 तो वो term हमें लिखने के कोई जरूरत है नहीं तो यह क्या होगा minus omega square into cos omega t plus alpha ठीक है अभी a cos omega t plus alpha according to equation 1 क्या है y तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे minus omega square into y ठीक है अभी इस term को इस side ले आते हैं तो वहाँ पे minus है तो यहाँ पे आ जाएगा तो क्या बन जाएगा plus d square y y dt square plus omega square y is equal to 0 which is required differential equation अभी देखो दो arbitrary constant है तो यहाँ पे हमें second order derivative मिला ठीक है समझ में आ गया चलो एक और एक्जाम्पल देखते है y is equal to e raise to minus x a cos x plus b sin x ठीक है और हमें ऐसा भूना गया है कि यह y double dash plus 2y dash plus 2y is equal to 0 का एक solution है ऐसा verify करो ठीक है तो हम क्या करेंगे with respect to a पहला derivation करता है y dash is equal to e raise to minus x as it is a cos x का क्या होगा minus a sin x b sin x का क्या होगा plus b cos x ठीक है plus a cos x plus b sin x as it is और e raise to minus x का क्या होगा minus e raise to minus x ठीक है अभी इसको बोल देते है equation 1 यहाँ पे क्या होगा e raise to minus x minus a sin x plus b cos x plus minus क्या होता है minus अभी बचा क्या e raise to minus x e cos x plus b sin x तो according to equation 1 वो तो क्या है minus y minus y इस साइड आ जाता है तो y dash plus y is equal to e raise to minus x minus a sin x plus b cos x इसको बोल देते हैं equation 2 ठीक है once again इसका derivation करता है तो यहाँ पे क्या है y double dash plus y dash is equal to e raise to minus x as it is यहाँ पे होगा a sin x का a cos x b cos x का minus b sin x ठीक है plus minus a sin x plus b cos x as it is और e raise to minus x का होगा minus e raise to minus x ठीक है तो यहाँ पे minus क्यों निकलते हैं तो minus e raise to minus x a cos x plus b sin x plus minus minus e raise to minus x minus a sin x plus b cos x ठीक है अभी according to equation 1 e raise to minus x a cos x plus b sin x तो क्या है y तो यहाँ पे क्या जाएगा minus y और according to equation 2 e raise to minus x minus a sin x plus b cos x क्या है y dash plus y लेकिन यहाँ पे क्या है minus y dash minus y so minus 2y minus y dash इस term को हम इस side ले आते हैं तो क्या होगा y double dash plus y dash plus y dash plus y dash 2y dash plus 2y is equals to 0 तो इस तरह से verify हो गया कि यह equation इस equation का एक solution है दूसरी एक चीज़ देखो यहाँ पे arbitrary constant कितने है थे दो a and b तो यहाँ पे मिला second order derivative समझ में आगा है तो आज का lecture हम यहीं पे complete कर रहा है अगर आपको कोई दिख्कत है तो मुझे आप comment में लिख सकता है ठीक है thank you for watching my video and don't forget to subscribe my channel